Hello and welcome back to Asset Guide YouTube channel. आज की ये वीडियो काफ़ी स्पेशल होने वाली है क्योंकि यहाँ पर हम deal shaker the missing crypto queen का सिक्स एपिसोड डिस्कस करेंगे। ये एपिसोड आपको bbc.com की वेबसाइट पर मिल जाएगा, जो कि यूके से पब्लिश होती है न्यूज़ उस पर। अगर आप वहाँ पर नहीं देखना चाहते तो हमारे चैनल पर देख सकते हैं। और ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर पॉजिटिवली बातें कही गई हैं, यानी कि एक ऐसा मीडिया जो हमेशा ही वन कॉइन के अगेंस्ट में बात करता है, आज हमें उसकी तरफ से कुछ पॉजिटिव फीडबैक देखने को मिलता है, तो ये अपने आप में ही एक बड़ी बात हो जाती है। सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे, उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें ताकि आप तक अगले एपिसोड का नोटिफिकेशन पहुंच जाए और आप कोई भी पॉइंट मिस ना करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको सारी चीज़ें एक एक करके दिखाते हैं। मैं आपको लाइव दिखा रहा हूँ जिससे कि आपको यहाँ पर कोई भी बाद में कंफ्यूजन ना हो। एक बार मैं रिफ्रेश कर देता हूँ ताकि आपको ये भी कंफर्म हो जाए कि हम जो डाटे डाटा देख रहे हैं वो एकदम रियल है, लाइव है, यहाँ पर कुछ भी मैनिपुलेशन नहीं किया गया है, यानी कि इसमें कुछ भी जोड़ा नहीं गया है। तो आपको सच्चाई पता चलेगी चीज़ों की कि आखिर किस तरीके से चीज़ें प्रोसेस हो रही हैं और हम जिस जिस कंसेप्ट की यहाँ पर बात कर रहे हैं वो कितना रियल है। तो ये हमने दोबारा से रिफ्रेश कर लिया है। यहाँ पर हम एपिसोड नंबर सिक्स देख रहे हैं और इसके पहले ही पैराग्राफ में आपको पूरे वन कॉइन का एनालिसिस मिलेगा और ये बताता है कि किस तरीके से, मतलब क्या सच्चाई है चीज़ों की। और बाद में हम सारी चीज़ें भी देखेंगे, लेकिन पहले मैं आपको ये फर्स्ट पैराग्राफ दिखाता हूँ जो कि एक तरीके से समराइज है। तो यहाँ पर देखिए, believe it or not the deal shaker market place is still working. तो डील सेकर मार्केट प्लेस अभी तक काम कर रहा है, चाहे आप इस पर विश्वास करें या ना करें, चाहे कोई एक ही डील चल रही हो, लेकिन डील सेकर काम कर रहा है। इससे क्या सिद्ध होता है? इससे ये सिद्ध होता है the commerce arm of one coin empire deal shaker provide a clear and verifiable user use case for one coin as a currency. तो डील सेकर वन इकोसिस्टम जो पूरा एम्पायर है, यानी कि पूरा वन एक इकोसिस्टम है जिसके अंदर आपको डील सेकर भी मिलेगा, फॉरेक्स भी है, एक्सचेंज भी, फॉरेक्स, एक्सचेंज, रेमिटेंस और एकेडमी, एजुकेशन सब कुछ है। तो उसमें से आपको जो एक प्लेटफॉर्म है डील सेकर, जो मेन आर्म वन इकोसिस्टम की कही जाती है, जहां पर मर्चेंट अपनी डील लगा सकते हैं और उसको वन के साथ प्रोडक्ट सेल कर सकते हैं, वो अभी तक यहाँ पर चल रहा है। ऐसा जो पॉडकास्ट हुआ है, जो इंक्वायरी टीम है बीबीसी की, जो मिसिंग क्रिप्टो क्वीन के बारे में रिसर्च कर रही हैं, उन्होंने ये माना है कि वन कॉइन का जो बड़ा आर्म है, जो मेन, मेन हिस्सा है, वो अभी तक एक्टिव है और उस पर काम हो रहा है। इससे ये सिद्ध होता है कि वन कॉइन एक रियल Cryptocurrency है। तो देखिए हम यहाँ पर अपनी तरफ से कुछ भी नहीं जोड़ रहे हैं। यहाँ पर deal seeker provide a clear and verifiable use case for OneCoin as a currency. Deal seeker ये सिद्ध करता है कि वन कॉइन एक एक करेंसी है, उसको एक करेंसी के तौर पर यूज किया जा सकता है। आगे देखिए, token was real, the token was real, token real था because you could use it to buy things in a specific e commerce store. तो यहाँ से ये भी साबित हो जाता है कि ये कॉइन रियल था, टोकन रियल था, क्योंकि आप इसका यूज करके एक ई कॉमर्स स्टोर से प्रोडक्ट को बाय कर सकते हैं। इंडिया में काफ़ी लोगों ने पीछे बाइंग की भी है, अभी भी वो कर सकते हैं। रिद्धि सिद्धि मर्चेंट हैं जो कि क्लॉथ सेल कर रहे हैं 40% वन के साथ, आप चेक कर सकते हैं। आप डीएससीपी पॉइंट में भी आप उनका अपना खुद का बिजनेस है तो आप डायरेक्टली वहां से अपने आईएनआर में भी बाइंग कर सकते हैं, और अगर आप चाहें अपने डीएससीपी पॉइंट्स को यूज करना तो वो भी आप वहां पर कर सकते हैं। अब देखिए, oh these were the days, those were the days, वो भी क्या दिन थे। The greatest thing about exploring OneCoin and doctor Ruja story is that it reflects how naive the crypto world actually was just a few years ago. In many ways it still is. तो ये कह रहे हैं जिन्होंने भी पोस्ट लिखी है वो ये कह रहे हैं कि वो भी क्या दिन थे जब हम वन कॉइन में के बारे में और डॉक्टर रूजा इग्नाटोवा के बारे में रिसर्च करते थे और ये ऐसा लगता था कि सब कुछ फ्रॉड है। क्योंकि जब आप एक माइंडसेट के साथ चलते हैं ना कि ये कंसेप्ट फ्रॉड है और आप उसकी रिसर्च में लगते हैं, तो वो भी क्या दिन थे, मतलब ये उस उस दिनों को याद कर रहे हैं। जबकि हकीकत ये है कि आप वन कॉइन को डील सेकर प्लेटफॉर्म पर यूज कर सकते हैं। इसका मतलब ये है कि वन एक रियल कॉइन है, रियल करेंसी है। यहाँ से आज हम इस बात को साबित कर रहे हैं। अगर आप इस, इस न्यूज़ को खुद भी पढ़ना चाहते हैं तो news B T C dot com की वेबसाइट पर जाकर आप पढ़ सकते हैं। ऑफिशियल सारा रिकॉर्ड आपको वहाँ पर मिलेगा। आप चाहें तो इनके प्रीवियस या फिर जो अपकमिंग एपिसोड हैं उनको भी वहाँ पर देख पाएंगे। तो यहाँ पर ये काफ़ी चीज़ें हमें इस पहले पैराग्राफ से क्लियर हो गई हैं, यानी कि अब जो है सभी ने ये मान लिया है कि वन कॉइन एक रियल करेंसी है, वन कॉइन एक रियल कॉइन था और ये आज भी एग्जिस्ट करता है। इसको आप करेंसी के तौर पर डील सेकर प्लेटफॉर्म पर यूज कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। In the missing cryptoqueen sixth episode we travel to the past. छठे एपिसोड में हम पास्ट में ट्रेवल करेंगे। इस यानी कि कह रहे हैं कि छठे एपिसोड को जब यहाँ पर रखा जा रहा है तो इसमें जो पीछे की चीजें हैं उनके बारे में आज डिस्कशन करेंगे। It's titled the Uber flinger, referring to a high flying person. That's how teachers of the past describe Dr. Ruja Who was definitely the star in all of her class and was respected and hated for it. What else can Jamie and Georgia learn about Ruja Ignatova by tracing her steps? Let's find out. तो ये दो बंद, ये दो शख्स हैं, जामिया एंड जॉर्जिया। इन्होंने रूजा इग्नाटोवा को सर्च किया, उसके बारे में क्या क्या चीज़ें पता करी वो अब यहाँ पर हम देखेंगे। यहाँ पर बताया गया है कि आप अगर इस एपिसोड को देखना चाहते हैं तो आप इसको डायरेक्टली बीबीसी की न्यूज़ से भी, बीबीसी से भी डाउनलोड कर सकते हैं और आप इसको एप्पल, स्पॉटिफाई और आई बॉक्स के थ्रू भी डाउनलोड करके चेक कर सकते हैं, या फिर आप लाइव वहां पर भी सुन सकते हैं। आइए इस एपिसोड के बारे में हम सारी चीज़ें जान लेते हैं कि इसमें क्या कहा गया था। About the missing crypto queen episode 6 the Uber finger करके ये है। तो देखिए, our blast from the past episode start in 2009, 2009 से इन्होंने स्टार्ट किया था और मतलब इनका जो ये सिक्स एपिसोड है इसमें ये 2009 से जो इन्फॉर्मेशन इन्होंने कलेक्ट की थी, 2009 की जो कहानी है वो यहाँ पर बताई है। 5 years before OneCoin and Dealseeker, Dealseeker और वन कॉइन से 5 साल पहले। Bitcoin was entering the ski entering the scene and so was doctor Ruja who bought a factory in Germany. तो देखिए, सबसे पहले डॉक्टर रूजा ने जर्मनी में एक फैक्ट्री खरीदी थी। Jamia and Georgia visit the site in 2019 और जामिया जॉर्जिया ने ये साइट जो है, फैक्ट्री जो थी वो 2019 में विजिट की थी। And interview the survivor of that story, और उस उस, उस स्टोरी के जो सर्वाइवर हैं उनका इंटरव्यू लिया था। Then they tell them the Ruja Ignatova got there impressed everybody and made a lot of promise that she did not keep. ये कह रहे हैं कि जब इन्होंने उस फैक्ट्री में जाकर इंटरव्यू किया, जो वहाँ पर कुछ लोग थे उनसे जब इंटरव्यू किया जिन्होंने उस फैक्ट्री में काम किया था, तो उन्होंने कहा कि स्टार्टिंग में रूजा इग्नाटोवा ने सभी को इम्प्रेस किया था और बहुत बड़े आ, मतलब कुछ प्रॉमिस भी किए थे उन लोगों से जो बाद में वो उन्हें पूरा नहीं कर पाई। आफ्टर that she disappear, उसके बाद वो गायब होगी। Effectively rug pulling everybody. Interesting fact, both her father and mother worked at the factory. ये कह रहे हैं कि यहाँ पर सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि जो रूजा इग्नाटोवा ने जर्मनी में एक फैक्ट्री बाय की थी, उस फैक्ट्री में वो खुद भी काम करती थी। उन्होंने लोगों से प्रॉमिस किए थे कि हम आपको कुछ प्रॉमिस किए थे, बाद में उसे पूरा नहीं कर पाई। लेकिन यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि रूजा इग्नाटोवा के मदर एंड फादर दोनों उसी फैक्ट्री में काम करते थे, which suggest Ruja Ignatova is a family woman, जिससे लोगों को ये लगा कि रूजा इग्नाटोवा एक फैमिली पर्सन है, कोई फेक आइडेंटिटी नहीं है। When Ruja disappeared, the factory offer office were broken into and a lot of documents went missing along with her. ये कह रहे हैं कि जब रूजा इग्नाटोवा डिसअपियर हुई तो फैक्ट्री का ऑफिस तोड़ा गया। उस टाइम पर इन्होंने पाया कि रूजा इग्नाटोवा के साथ साथ कुछ डॉक्यूमेंट्स जो थे, इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स, वो भी मिसिंग थे। The factory workers that the podcast interviewed all seems to think that this was staged and that Doctor Ruja took and destroy some important documents. ये कह रहे हैं कि जब फैक्ट्री के जो वर्कर थे उन्होंने ऑफिस के अंदर जाकर देखा तो वहां पर पाया कि डॉक्टर रूजा इग्नोटोवा या तो उन डॉक्यूमेंट्स को अपने साथ ले गई थी या फिर उन्होंने उन डॉक्यूमेंट्स को डिस्ट्रॉय कर दिया था। It's exactly the same story, one of they them saying comparing OneCoin and DealShaker to the factory in question. When the things got tough, Ruja Ignatova told the company and disappeared, sold the company and disappeared. The factory remains closed to this date. ये कह रहे हैं कि बाद में रूजा इग्नोटोवा ने उस कंपनी को सेल कर दिया, सोल्ड यहाँ पर लिखा है ना, कंपनी को सेल कर दिया और रूजा इग्नोटोवा डिसअपियर हो गई। यहाँ पर लिखा है in the next section second quote you will sense the magnitude of that first case against Doctor Ruja Ignatova. She paid the fine and kept it pushing. ये कह रहे हैं कि जब रूजा इग्नोटोवा ने कुछ वहां पर अपने जो प्रॉमिस किए थे उनको जब पूरा नहीं किया तो रूजा इग्नोटोवा पर पहली बार कुछ फाइन लगा था, तो रूजा इग्नोटोवा ने उस फैक्ट्री से रिलेटेड वो फाइन पे किया था और फैक्ट्री को वो चलाती रही थी, मतलब उस कंपनी को चलाती रही थी। लेकिन and accordingly to the factory workers she learn that the next time she was going to have to disappear for real. और अगली बार उन्हें लगा कि अब जो है रूजा इग्नोटोवा वास्तव में गायब होने वाली हैं, ऐसा यहाँ पर है। आप इसको और डिटेल में पढ़ सकते हैं। जो मेन पॉइंट है वो आप यहाँ पर देखिए, quote from the missing crypto queen episode 6 the Uberfinger. यहाँ पर है Ruja Ignatova was friendly to everyone, सभी के साथ फ्रेंडली बिहेव करती थी। She was always well behaved and cheerful, हमेशा प्रसन्न रहती थी। एंड टीचर्स एंड टीचर्स पर डीपली फाउंड ऑफ हर, और जो टीचर्स थे वो उस, उसे बहुत पसंद करते। तो she does not drink and she would never degrade herself for eating pizza. तो वो कभी ड्रिंक तो नहीं करती थी लेकिन पिज्जा खाने की शौकीन थी। Her favourite classes were P and she was faultless and now and then she likes generally she got on very well with her colleagues. Stop, maybe we would stick to the truth. Okay, fine, maybe I did take pleasure in uh, tormenting some students. I was always looking for the chance to spread new amusing stories about them. तो ये तो कोई यूजफुल बात नहीं है, उनके बिहेव के बारे में बताया गया है। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर। The quote summarise the consequence of Ruja first fraud. Ruja का फर्स्ट फ्रॉड जो था उसका यहाँ पर कॉन्सिक्वेंस है, तो ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट होने वाला है। This time the law caught up with Ruja Ignatova in 2016। सबसे पहले रूजा इग्नोटोवा को कानून के हिसाब से सन 2016 में पकड़ा गया था। She was convicted in a German court for several crimes. कुछ क्राइम करने के लिए वो एक जर्मन वो जो है जर्मन कोर्ट में अपीयर हुई थी। International breach of duty in event of insolvency fraud, तो यहाँ पर उन्हें जो है इंटरनेशनल ब्रीच हुआ था कुछ inventory fraud, withholding and embezzlement of employee wage, employee को उनकी सैलरी ना देना, इस टाइप की condition, and violation of accounting duties, और कुछ अकाउंटिंग ड्यूटीज का वॉयलेशन उन्होंने किया था। अकाउंट के रिकॉर्ड में कुछ हेर फेर वहां पर मिला था। She received a 14 month suspended sentence and 18,000 euro fine. तो यहाँ पर 14 मंथ के लिए उनके ऑफिस को बंद कर दिया गया था और वहाँ पर लगभग 18,000 यूरो का फाइन भी उन्हें देना पड़ा था। तो ये सन 2016 में ये घटना हुई थी। द लोकल न्यूज़पेपर, यहाँ पर the local newspaper reported that Ruja repeatedly to attend the ruling and show no emotion when the judgement passed down. और जब ये जजमेंट पास हो गया उसके बाद रूजा ने कोई भी आ, कोई इमोशन शो नहीं किया। She quietly slipped out and return to Bulgaria. और इसके बाद रूजा जो है बल्गारिया को वापस चली गई। Carried on with OneCoin as if nothing had happened. और वहाँ पर जाकर उन्होंने बल्गारिया में जाकर वन कॉइन को चलाना शुरू कर दिया और ऐसा दिखाया कि जैसे कोई घटना हुई नहीं। यानी कि ऐसा है, रूजा इग्नाटोवा ने सन 2016 में कुछ अकाउंटिंग से रिलेटेड और कुछ अकाउंटिंग से रिलेटेड और यहाँ पर जो फ्रॉड है वो चीज़ें दिखाई गई हैं, लोगों की जो स्टाफ था उनकी सैलरी वैलरी से रिलेटेड कुछ चीज़ें थी, तो उसके एवज में उन्हें जर्मन कोर्ट में जाना पड़ा था जहाँ पर उनको 18,000 यूरो का फाइन लगा था और 14 महीने के लिए उनके ऑफिस को सस्पेंड कर दिया गया था। रूजा ने जब नेक्स्ट हियरिंग में वहाँ पर पहुंची तो उसके बाद उन्होंने ऐसा जाहिर किया कि जैसे कोई आ, कुछ काम हुआ ही नहीं है। फिर वो वहाँ से उस ऑफिस को उन्होंने जो है सेल भी कर दिया था और चली गई वहाँ से बल्गारिया रिटर्न हो गई और बल्गारिया में जाकर उन्होंने वन कॉइन को चलाना शुरू किया एज इट इज़ और ऐसा दिखाया कि जैसे कुछ हुआ ही नहीं है। यानी कि 2016 में ये पीक पर चीज़ें चल रही थी। More about Ruja's past. Ruja का पास्ट ये है, later in the episode Jamie and Georgia confirm that Ruja really got a PhD. तो ये बात सही है कि रूजा इग्नाटोवा के पास वास्तव में एक पीएचडी डिग्री थी। She is smart, वह स्मार्ट थी, Georgia said. The multi level marketing makes a second appearance. और मल्टी लेवल मार्केटिंग ने एक दूसरा अपीयरेंस प्रकट किया। We learn that in 2014 Ruja Ignatova tried to sell wait for it bitcoin using MLM technique. अगर हम यहाँ पर देखें तो ये कह रहे हैं कि डॉक्टर रूजा इग्नाटोवा ने सन 2014 में बिटकॉइन को भी एक एमएलएम टेक्निक के थ्रू सेल करने की कोशिश की थी। The producer introduced Sebastian Greenwood, a multi-level marketing expert that seems to have created the Ruja character with Ignatova. और जब उन्होंने 2014 के बाद एक ये सेबेस्टियन ग्रीनवुड से इनकी मुलाकात हुई जो कि एक मल्टी लेवल मार्केटिंग के एक्सपर्ट थे, तो उन्होंने डॉक्टर रूजा इग्नाटोवा का एक कैरेक्टर, रोजा इग्नाटोवा का कैरेक्टर जनरेट किया। And she had the charisma that charisma he had the technique, they just need a product they could control. तो वहाँ पर मेन टारगेट ये था कि हमें कोई बिटकॉइन को, बिटकॉइन एक डिसेंट्रलाइज प्लेटफॉर्म था जिसको कंट्रोल नहीं किया जा सकता था, तो इन्होंने एक ऐसा प्रोडक्ट डेवलप किया, यानी कि वन को डेवलप किया, वन कॉइन को, जिसको ये कंट्रोल कर सकते थे। और उसके बाद जो है इन्होंने इसको मल्टी लेवल मार्केटिंग के थ्रू लॉन्च किया। यानी कि कुल मिलाकर बात यह है कि जो सभी सतोशी नाकामोतो ने बनाया था बिटकॉइन, बिटकॉइन के सतोशी नाकामोतो के बारे में आज तक कोई कुछ नहीं जानता। तो सतोशी नाकामोतो जो थे उनके बारे में तो कोई कुछ नहीं जानता, लेकिन उनका जो बिटकॉइन था उसको डॉक्टर रूजा इग्नाटोवा ने 2014 में एमएलएम के थ्रू प्रमोट करने की कोशिश की थी, लेकिन बिटकॉइन जो है वो कंट्रोल से बाहर था, इसलिए उन्होंने उसको उस पर ये ट्राई नहीं करके एक नया प्रोडक्ट डेवलप करा जिसको वे कंट्रोल कर सकते थे, यानी कि एक प्राइवेट ब्लॉकचेन उन्होंने बनाई, उसमें कॉइन डेवलप किया और उसको जो है उन्होंने एमएलएम के थ्रू प्रोड्यूस किया। सेबेस्टियन ग्रीनवुड ने इसमें उन सेबेस्टियन ग्रीनवुड ने इसमें उनको जो है सपोर्ट की, क्योंकि ये एक एमएलएम के एक्सपर्ट थे। और आगे चल के the last but not least we meet Duncan Arthur. तो ये जॉर्जिया जो थे ये डंकन से भी मिले। He one he once was an integral part of the One Life organization, जो एक वन लाइफ ऑर्गेनाइजेशन के इंटरनल पार्ट थे। And it's the mind behind Deal Shaker. और डील सेकर का जो आइडिया दिया था वो डंकन ने ही दिया था। He says everything is in there is rubbish and challenge challenges Jamia to five thing to find to find five things he want and can pay a one coin only. तो ये कह रहे हैं कि जो डंकन है उनका कहना है कि ये सब चीज़ें रबिश थी और जामिया जामिया टू, और उन्होंने जामिया से कहा कि आप पांच ऐसी चीज़ें फाइंड करो, he wants and can pay in one coin only, कि पांच ऐसी ऐसे पॉइंट फाइंड करो जिसके कारण हम केवल वन कॉइन में ही पे कर सकते हैं। Jamia goes through Deal Shaker and realise that already shady character that sell product through the platform mostly want euros. और ये कह रहे हैं कि वहाँ पर जो लोग प्रोडक्ट सेल कर रहे थे वो ज़्यादातर यूरो की ही डिमांड कर रहे थे। Is Deal Shaker really one coin market? अभी भी आप देखें तो डील सेकर पर जो प्रोडक्ट सेल हो रहे हैं वहाँ पर लोग अपनी नेशनल अपनी फिएट करेंसी में पेमेंट लेने की कोशिश करते हैं। तो ये कह रहे हैं कि क्या रियली में डील सेकर एक वन कॉइन का मार्केट है? And at the end of episode a private detective that the production hired apparently found a lady that could be Ruja Ignatova in Athens, could it be? और बाद में कह रहे हैं कि इन्होंने एक प्राइवेट डिटेक्टर भी हायर किया था जिन्होंने एक लेडी को ढूंढा जो रूजा इग्नाटोवा हो सकती थी, एथेंस की ये बात है। तो क्या वो रूजा इग्नाटोवा थी? यहाँ पर ये चीज़ें हैं, मतलब दो सवाल यहाँ पर खड़े होते हैं कि क्या, जैसे अगर आप देखें यूरोप में पेमेंट किया जाता है डील सेकर पर और वन में पेमेंट किया जाता है, तो यानी कि जैसे अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया में जो प्रोडक्ट सेल होते हैं वहाँ पर वन के साथ साथ आईएनआर में भी पेमेंट लिया जाता है और स्पेशली यहाँ पर यूरो की डिमांड की जाती है क्योंकि यूरो में ही और डील एग्जीक्यूट होती है। तो अब ये सवाल दो खड़े होते हैं कि क्या डील सेकर वास्तव में वन कॉइन का एक मार्केट है, क्या हंड्रेड परसेंट वन के साथ वहाँ पर डील है? तो ये एक बड़ा सवाल है। तो ये पॉसिबल है क्योंकि जब 50 परसेंट चल सकता है तो 100 परसेंट भी हो सकता है, लेकिन उसके लिए नंबर ऑफ मर्चेंट्स यहाँ पर होने चाहिए जो आपस में एक दूसरे के साथ म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ प्रोडक्ट को सेल करें, यानी कि एक कस्टमर दूसरे पर रिलाई करे, दूसरा तीसरे पर, और ये पूरा जो साइकिल है वो वहाँ पर कंप्लीट हो जाए। दूसरा ये कि एक प्राइवेट डिटेक्टर ने डिटेक्टिव ने रूजा इग्नाटोवा को एथेंस में फाइंड किया था, तो क्या वो वास्तव में रूजा हो सकती है? ये भी एक सवाल है। आगे देखते हैं, extra marital OneCoin respond to the FCA. In the statement OneCoin has called itself a global software and technology company.
ये कह रहे हैं स्टेटमेंट में ये कहा गया है कि वन कॉइन ने अपने आप को एक सॉफ्टवेयर और टेक्नोलॉजी की कंपनी बताया था with office in Bulgaria, Hong Kong and United Arab Emirates, जिनका ऑफिस जो है बल्गारिया में, हांगकांग में और यूनाइटेड अरब अमीरात में था। The company has also describe OneCoin as a digital currency. OneCoin को एक डिजिटल करेंसी भी कहा गया था। Sharing features with existing crypto currencies, और एग्जिस्टिंग Cryptocurrency के साथ उनके फीचर की कंपेयर भी, फीचर्स भी शेयर किए गए थे। These similarities are confined to the maintenance of all transaction record on a database. The digital currency company in the last paragraph of the statement expressed its full cooperation. आगे देखिए, OneCoin is committed to follow good good business practice and the relevant rules and regulation in the countries in which it operates. यहाँ पर ये कह रहे हैं कि वन कॉइन कमिटेड है इस चीज़ के लिए कि जिस कंट्री में भी वो ऑपरेट करेंगे वहाँ पर सब सही तरीके से सभी रूल्स और रेगुलेशन को फॉलो करेंगे। It will cooperate fully with the authorities authorities in pursuit of this objective, और वे अथॉरिटीज़ के साथ कोऑपरेट करेंगे इस ऑब्जेक्टिव को परस्यूट करने में। तो ये था पॉडकास्ट। आई होप आपको सारी चीज़ें यहाँ पर समझ में आ गई होंगी। हम एक और समराइज वीडियो बनाएंगे छोटा सा, जिसमें टू द पॉइंट आपको सारी चीज़ें पता चले। फिलहाल आज के इस सिक्स्थ एपिसोड को हम यहीं पर समाप्त करते हैं। कुछ डाउट्स आपके रह गए हैं तो वीडियो के नीचे कमेंट करें, कुछ सुझाव देना चाहते हैं तब भी आप हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। इस इन्फॉर्मेशन को आप अगर अपनी लैंग्वेज में पढ़ना चाहते हैं तब भी आप वीडियो के नीचे कमेंट करें, आपको उसका लिंक भी वहां पर मिल जाएगा। वीडियो को डिस्क्रिप्शन चेक करें, वेबसाइट पर आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप वॉचिंग Asset Guide.